नमस्कार, मैं हूं journalist Rajan और मेरी मौजूदगी इस समय शाहगंज कोतवाली के बड़ौना गांव में है। बड़ौना गांव इन दिनों सुर्खियों में है क्योंकि यहाँ के रहने वाले मटरू बिंद की कस्टोडियल डेथ हो जाती है। पुलिस प्रशासन द्वारा ये बताया गया कि उचक्कागिरी के आरोप में उनको जो है हिरासत में लिया गया था और अगले दिन सुबह बाथरूम में वो फंदा लटका करके जो है फांसी लटका करके आत्महत्या कर लेते हैं। लेकिन सवाल कई उठने लगे हैं। सवाल पहला ये उठता है कि आखिर पुलिस की कस्टडी में मटरू बिंद के पास रस्सी कहाँ से आती है और जब वो बाथरूम जाते हैं तो उनके साथ कोई पुलिसकर्मी क्यों नहीं जाता। ऐसे में तो मटरू बिंद या फिर कोई भी आरोपी जो है वो थाने से फरार भी हो सकता है। सवाल कई उठते हैं। सवाल एक और ये भी अब उठने लगा है कि पुलिस ने मटरू बिंद की मौत के बाद तीन घंटे बाद जो है मटरू बिंद के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया है। तो आखिर तीन घंटे उनके मौत के हो जाते हैं, उसके बाद उसी मृतक व्यक्ति के खिलाफ पुलिस द्वारा मुकदमा क्यों दर्ज किया जाता है। कई सवाल जो है अब उठने लगे हैं। हालांकि इस मामले में डीएम ने मजिस्ट्रेटियल जांच के आदेश दिए हैं, लेकिन अब मामला जो है वो गर्म हो गया है। सबसे पहले हम मटरू बिंद की पत्नी, हम इनसे बात करेंगे। चाची, कहाँ गए थे उस दिन वो?
गरन मुर्गा आने बारह बजे और कहाँ मुर्गवा लेके आवत है मसलवा पीस के धरे रहे और पूजा करे रोटी भात बनाई है।
हम्म, हम्म, हाँ,
तब देखा था लखत लखत ना आया दस बज के ऊपर हो गए। तब गए मल्लाहवा पूछे हमके बहनी देख रहे पूजो के पापा के कहाँ बहनी देखे तो थाने में गए हैं पकड़ के। हमके जाए कहाँ ना जाऊ जिन इतनी बेर भी नहीं जाऊ। तब वैसे आए प्रधान घरे गए।
हम्म,
प्रधान कहाँ है तो डकैती तू डकैती सिंह तू बताए कहाँ इतनी बेर जिन जाए भी नहीं चला जाए दस बजे। तब प्रधान घरे भी नहीं अनिहार भाई गए फिर से प्रधान घरे। तब का प्रधान कहे प्रधान पैसा ले चल से छोड़ाओ दो हज़ार रुपया। तब प्रधान कहाँ कहाँ पैसा ले जाऊ तू छोड़ावे।
हम्म।
घटना रहा न दाल काल कह दे कहाँ हम तो फोन करत है तब कहाँ मैं लगे फोनवा ना आया कर तू कर तू है आए फोन। हाँ
तो फिर गई आप देखी वहाँ पे उनकी मौत हो गई थी?
देखबै ना करे हम ना उ तो चला गए चीर के वहाँ Jaunpur चला गए लछिया।
देखी नहीं पाई। उसके बाद फिर आपको देखने को नहीं मिला आखिरी बार।
गए तब Jaunpur तनकी धरे और कुल देखे उनका खोद खोद कुल पूरा देखे यह गोली मारे हैं यह गोली मारे हैं यह गोली और दाग ना गटई पड़ा रहा झूठा रसरी नाव करे हैं।
हाँ, देखिए ये उनकी पत्नी है और निश्चित तौर पे जब किसी का सुहाग उजड़ जाता है तो उसका मानसिक संतुलन कैसे हो सकता है आप समझ सकते हैं कि अपने पति को देखने के बाद अब ये बता रही हैं गोली मार गया, जबकि ऐसा नहीं था। लेकिन निश्चित तौर पे इनका मानसिक संतुलन जो है वो जो है डैमेज हो चुका है क्योंकि इनके पति, इनके शौहर जो है वो अब इस दुनिया में नहीं है। इनकी बेटी यहाँ पे है। हम्म, आपको बेटा कब पता चला कि आपके पिताजी के साथ ऐसा हो गया?
पता कुछ नहीं चला हमको पता।
कुछ नहीं पता। आप देखिए अपने पिताजी को आखिरी बार?
नहीं देखे नहीं नहीं देखे सर लाश नहीं देखे पाए हैं।
देखने भी नहीं पाई?
घर नहीं आया है लाश।
मतलब आप अपने पिता का अंतिम बार चेहरा भी नहीं देख पाई?
नहीं देखे सर। अपने पापा को हम ना देखे है बहन।
बस वही जब घर से वो निकले थे मुर्गा लाने के लिए गए थे उसी समय आपने उनको देखा था।
हाँ देखे थे।
तो मैं आपके मन में तो ऐसा रहा नहीं होगा आपके पिता अब लौट कर नहीं आएंगे।
नहीं सर हम जानते ना रे सर का करी सर।
हम जानत ना रही न बताइए हमरे पापा के पर हम ना कह दे होई।
अच्छा, जिस तरह से पुलिस ये कह रही है कि उचक्कागिरी कर रहे थे, पैंतीस हज़ार रुपये उन्होंने छीने थे, तो क्या कभी आपके पिता ऐसा कर सकते हैं? कभी उन्होंने ऐसा किया था कुछ?
कुछ नहीं कुछ नहीं हमारे पापा कहते हैं चोरी वोरी नहीं करते हमारे पापा कुछ
इसके पहले कभी किसी मामले में ऐसा हुआ था उनके साथ?
नहीं मतलब राजगिरी हमारा पापा है।
तो मिस्त्री का काम करते थे।
हाँ मिस्त्री का काम करते हैं। राजगिरी डिजाइन उजाइन घर बनाते हैं हमारे पापा। हमारे पापा को नहीं कहते हैं। बाकी हमारे पापा को किसी से नहीं बोलना बहुत सीधा हमारा पापा है। क्या करें सर? बताएँ आप।
या बिल्कुल देखिए, निश्चित तौर पे एक व्यक्ति जो मजदूरी करता हो, जो मिस्त्री का काम करता हो, राजगीर का, और जो अच्छी डिज़ाइन बनाता हो, उसे क्या ज़रूरत आ जाएगी कि वो उचक्कागिरी करने जाएगा। कई सवाल उठने लगे और घर वालों को ये पता भी नहीं था कि वो मुर्गा खरीदने के लिए जा रहे हैं कि परिवार खाएगा, उसके बाद वो लौट करके नहीं आते और बेटी को तो पिता के अंतिम दर्शन भी नहीं हो पाते। सवाल पुलिस महकमे पे उठने लगे हैं और लोग जो है अब कहने लगे हैं कि इस मामले में पूरी जाँच होनी चाहिए। यहाँ पे समाजवादी पार्टी के नेता, हम इनसे बात करेंगे। सर, आप यहाँ पे आए, परिजनों से आपने मुलाकात की, क्या कुछ बात?
देखिए, मैं परिजनों से बात किया, प्रशासन की तरफ से बहुत बड़ी नेग्लिजेंस हुई है और इनको मटरू राम को ले गए, राजगीर थे, राजगीरी करते थे, अच्छे राजगीर रहे और इनको उचक्कागिरी करने क्या उचित, इनके बाद पता लगा इनके पर कोई मुकदमा भी नहीं था पहले, प्रीवियस इसका कोई मुकदमा नहीं था, कोई आपराधिक इतिहास नहीं है और इनको ले जाकर टार्चर किए, टार्चर के दौरान इनकी डेथ हुई है।
कोई आपराधिक इतिहास नहीं था।
और ये तो पीएम रिपोर्ट भी कराए हैं तो उसमें डीएम को चाहिए। देखिए, अभी तो मामला जांच का है और पीएम रिपोर्ट कम से कम मिनिमम तीन आदमी का होना चाहिए, उसमें डॉक्टर, तीन डॉक्टर होना चाहिए था। अगर जस्टिफाइड अगर करेंगे, प्रशासन करेगा नियमतः, तीन डॉक्टरों का पैनल बनाकर डीएम को, इसमें देखिए लाइबिलिटी फंसेगी, डीएम और एसपी सब और कोतवाल तीनों लोग फंसेंगे यहाँ।
तीन डॉक्टरों का पैनल होना चाहिए।
और इनको बनाकर पैनल बना करके तब ये पोस्टमार्टम रिपोर्ट कराना चाहिए था। वो तो पीएम आ जाएगी रिपोर्ट, पता चल जाए, क्लियर कंसेप्शन हो जाएगी कि हैं कहीं हैं कि क्या किए हैं, टार्चर किए हैं रहेंगे तो बट, बट नेचुरल बॉडी में कहीं चोटें रहेंगी, तमाम रहेंगी और वो पता चलेगा। लेकिन ये एफ आई आर उल्टा इनके ऊपर कराना पड़े, कर दिए हैं कि हाँ चक्कागिरी करते रहे, उसी में ले गए।
हाँ, वो भी मौत के तीन घंटे बाद। सवाल ये सवाल ये भी उठता है कि अगर देखा जाए जिस तरह से जब उनको उचक्कागिरी के आरोप में हिरासत में लिया गया और जिसने तहरीर दी, तो उसी समय पुलिस ने आखिर मुकदमा क्यों नहीं दर्ज किया?
देखिए, देखिए बात ये बनती है, जब आप किसी को पकड़ के ले जाते हैं, कस्टडी में रखते हैं, तीन सौ इकतालीस पहले पुरानी दफा में था कि रॉन्गफुल डिटेन में ले जाएंगे, डिटेन करेंगे आप उसको। अभी पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, अगर पढ़े लिखे होते, जानकार होते तो ये, ये तत्काल आज मोबाइल से ही एफ आई आर हो जाती कि हमारे पति को ले गए हैं और टार्चर करेंगे, मुकदमा दायर करेंगे और यहाँ तक कि ले जाकर इनको बड़े मुकदमे में किसी फंसा भी देंगे। अगर ये सब कर देते तो ये शायद कार्रवाई नहीं करते। लेकिन अब ये लोग अनपढ़ आदमी है, नहीं जानकार है, महिला बची है, देखिए इनके पास कोई संतान नहीं है, एक बेटी यही है, अब ये भी लावारिस पड़ी है, अब इनकी कौन देख रेख करेगा? प्रशासन इसमें जिम्मेदार है हंड्रेड परसेंट। सरकार को इसमें जो C B C I D जाँच करना चाहिए और इस पर आप दूध का दूध पानी का पानी फरिया जाएगा।
क्या लगता है क्यों आखिर पुलिस वालों ने इतना प्रताड़ित किया होगा? जिस तरह
प्रताड़ित किया वो पाए होंगे, कहीं से पैसा वैसा पाए होंगे, चक्कागिरी में किसी के दिखाए होंगे कि इनके पास कोई आगे पीछे नहीं, इनको ले जाओ। गवर्नमेंट पुलिस प्रशासन जानते हैं पचहत्तर परसेंट मुकदमा तो जो पुलिस वाले बना देते हैं अपराधी, और ले जाएंगे, सोचेंगे इनके पास कोई नहीं है, अब उसको केस अपनी अपनी जान बचाने, अपनी सर्विस बढ़िया बनाने के लिए, इंक्रीमेंट लेने के लिए जो इनकाउंटर करते हैं तो उन्हें पैसा मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से। इस गवर्नमेंट में सरकार ने बड़ा व्यवस्था दे दिया है इन लोगों को, काउंटर करो तो आठ लाख रुपया पाओगे। और ऐसे लोग ले गए, मारे, उचित मारे, कहीं वाइटल पार्ट पे लग गया होगा और इनकी डेथ हो गई। तब अपने बचने के लिए इन्होंने बता रहे हैं कि एक नई कहानी गढ़ रहे हैं कि बाथरूम में चले गए तो हैंग कर लिए हैं।
जी हाँ, बिल्कुल देखिए आरोप पुलिस प्रशासन के ऊपर है और जांच भी पुलिस प्रशासन को ही करना है। समाजवादी पार्टी के लोग ये मांग करते हैं कि जब तक सीबीसीआईडी जांच नहीं होगी तब तक दूध का दूध और पानी का पानी नहीं होगा।